तो दोस्तों फाइनली करते हैं आपका स्वागत है आप सभी का हमारी चैनल Technotics World के ऊपर। और दोस्तों आज हमसे पूछा गया हमारी ईमेल के ऊपर एक सवाल। दोस्तों पूछा गया कुछ ऐसा कि तुषार भाई आप बताओ हमें कि जब भी हम जाते हैं अपने PC के लिए antivirus खरीदने के लिए, वहां पे हमें शॉप वाला रिकमेंड करता है कि भाई आप antivirus के साथ साथ anti-malware भी अपने PC के लिए खरीदो। तो क्या सच में ऐसा कुछ होता है या फिर हमें उल्लू बनाया जा रहा है? दोस्तों ये बात बिल्कुल सच है कि आप जब भी ऑनलाइन भी अगर software खरीदते हो, अगर antivirus खरीदते हो, तो साथ में आपको anti-malware भी रिकमेंड जरूर किया जाता है। अब दोस्तों ये दोनों होते क्या हैं, इसके बारे में आज बात करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप जानो कि एक virus क्या होता है। जी हाँ दोस्तों, virus बिल्कुल एक किसी कोरोना virus की तरह होता है जिसकी ये प्रॉपर्टी होती है कि वो अपने आप को रेप्लिकेट कर सकता है, अपने आप की डुप्लीकेट कॉपीज को बना सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगर एक जगह कोई virus है तो वो अपने आप को फैल के वो कई सारी कॉपीज खुद की डेवलप कर सकता है, जिसकी वजह से हमारी PC में आकर डेटास का लॉस हो सकता है और बहुत सारी चीजें हार्म्स हो सकती हैं। दोस्तों अगर बात करें मालवेयर की, तो मालवेयर दोस्तों मिस, मिसलिनियस तरीके से काम करता है। मालवेयर में भी कई सारे होते हैं दोस्तों, जैसे कि एडसनवेयर हो गया, रैमसमवेयर हो गया, स्पाईवेयर हो गया और ऐसे trojan हॉर्स हो गए, बहुत सारे हो गए दोस्तों, जिनका सबका बहुत अलग अलग काम होता है। अब दोस्तों यहां पे सवाल निकल के आता है ये कि क्या आपको अपने PC को अगर प्रोटेक्टेड रखना है तो आपको एक antivirus की जरूरत है या फिर दोस्तों एक anti-malware की जरूरत है। तो दोस्तों मैं आपको यहां दोनों कंडीशंस को समझा देता हूं, आप डिसाइड करना कि आपको किस चीज की नीड है। दोस्तों अगर आपने एक PC खरीदा, आप उसको रखना चाहते हो सिक्योर उन पुराने वायरसेस से जो कि आज से बहुत टाइम पहले आ चुके हैं, उनसे अगर आपको सिक्योर रखना है अपने PC को, वहां पे दोस्तों antivirus more than sufficient होगा आपकी PC के लिए। लेकिन दोस्तों जितनी भी ये नई चीजें आ रही हैं, जैसे कि trojan हॉर्स हो गया, स्पाईवेयर हो गया, जो कि छुप के आपके Computer सिस्टम से आपके डेटा को चुरा रहा है, ये स्पाईवेयर का काम होता है, जो कि वो भी एक मालवेयर होता है। रैमसमवेयर वो होता है दोस्तों जो आपके किसी पर्टिकुलर फोल्डर या फिर आपके पूरे पूरे Computer सिस्टम को लॉक कर देता है और आपसे कुछ फिरौती मांगता है कि भाई आप इतने डॉलर हमें पे करो तो हम आपके Computer को रिलीज करेंगे, हम उस लॉक को अनलॉक करेंगे। तो दोस्तों ये कुछ काम होते हैं इनके। ऐसे दोस्तों ये सब जो मालवेयर्स होते हैं ये बहुत मिसलिनियस तरीके से और भी बहुत ज्यादा काम करते हैं, तो ये कुछ करते हैं ऐसा। दोस्तों अगर आपको एक बहुत ही ज्यादा हाई सिक्योर अगर आपको अपने Computer की प्रोफाइल को मेंटेन करना है तो दोस्तों आप उस केस में मालवेयर का, anti-malware का दोस्तों यूज कर सकते हैं आप अपने PC में। अब दोस्तों आपकी जानकारी के लिए एक और चीज बता दूं, कुछ ऐसे सूट प्रोग्राम्स आते हैं दोस्तों जिनमें ये दोनों चीजें प्रेजेंट होती हैं। जी हाँ दोस्तों, antivirus भी होता है, anti-malware भी होता है। लेकिन दोस्तों सूट प्रोग्राम डेवलप करते समय ये ध्यान जरूर हमें देना चाहिए कि कहीं वो दोनों प्रोग्राम आपस में ही कुछ ऐसा तमाशा ना कर दें। दोस्तों उनको बहुत एक अलग रखा जाता है, उनको कुछ एक प्रोटोकॉल होता है जिनके थ्रू उनको डेवलप किया जाता है। और बहुत सारे ऐसे software आते हैं दोस्तों जो anti virus plus anti malware दोनों की प्रोग्राम्स को कंटेन करते हैं। इनको सूट वायरसेस या सूट प्रोग्राम्स कहा जाता है दोस्तों। तो दोस्तों ये कुछ ऐसी जानकारी थी जो मैंने आपको दे दी कि एक antivirus, एक anti-malware और एक जो सूट प्रोग्राम्स आते हैं जो दोनों को कंटेन करते हैं, इन दोनों में क्या अंतर होता है। अब दोस्तों एक चीज और आपको इंफॉर्मेशन दे दूं इस वीडियो में कि दोस्तों जो हमारे antivirus का जो प्रोग्राम होता है वो बहुत हैवी होता है, बहुत ही ज्यादा बल्कि होता है। लेकिन दोस्तों जो हमारा anti-malware होता है वो इतना ज्यादा बल्कि नहीं होता, वो लाइट वेट होता है दोस्तों, इसलिए उसको यूज करना बहुत ज्यादा आसान बन जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आपको दोनों की कॉपीज मिल जाए, आपको दोनों चीज मिल जाए कि एक ही सीडी में आप दोनों को चला सको, आप एक ही फाइल को डाउनलोड करके दोस्तों दोनों का मजा ले सको, तो दैट विल बी दोस्तों, that will act as a good, because दोस्तों हमको दोनों से अपने PC को सेफ रखना है, तो दोनों का मिलना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आई होप दोस्तों आपको मिल गई होगी बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमारी इसी वीडियो से। और दोस्तों अगर आया हो आपको हमारा वीडियो पसंद तो कर दो फटाफट लाइक कमेंट Share अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को भी कर दो Subscribe, क्योंकि आपको मिल जाए नोटिफिकेशन जैसे ही हम वीडियोस अपलोड करते हैं। और दोस्तों आपसे एक और चीज मैं कहना चाहूंगा कि दोस्तों अगर आपके मन में भी कोई सवाल आता है, आपके भी मन में कोई सुझाव आता है हमें लेकर, हमारे चैनल को लेकर, या आपके मन में कोई सवाल है जो आप हमसे पूछना चाहते हो दोस्तों, तो आप सीधा कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। मैं आपके सवाल को जरूर पिकअप करूंगा बहुत ही जल्द आने वाले समय में। तब तक के लिए जय हिंद एंड बाय बाय दोस्तों।
They said, don't fall, don't forget all the.